महादेव के इस मंदिर में नहीं है नंदी, तीन डी फिल्म के सीन जैसा है दृश्य। भारतीय इतिहास वास्तुशिल्प चमत्कारों का खजाना है जो समय से परे है और देश की समृद्ध विरासत को प्रदर्शित करता है। जबकि ताजमहल निस्संदेह वास्तुशिल्प उत्कृष्टता का एक प्रसिद्ध प्रतीक है, लेकिन भगरत में कई ऐसे और भी प्रतीक हैं जो पूरे देश में बिखरे हुए हैं। ऐसी ही एक उल्लेखनीय संरचना महाराष्ट्र में कोपेश्वर महादेव मंदिर है, जो प्राचीन भारतीय वैदिक वास्तुकला की गौरवशाली परंपराओं के प्रमाण के रूप में खड़ा है। महाराष्ट्र के प्राचीन शहर खिद्रापुर में कृष्णा नदी के तट पर स्थित कोपेश्वर महादेव मंदिर वेदों के युग के दौरान मौजूद शिल्प कौशल और दूरदर्शिता का एक शानदार उदाहरण है। बारहवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान निर्मित यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और वास्तुकला शैलियों का एक उत्कृष्ट मिश्रण प्रदर्शित करता है, जो चालुक्य, राष्ट्रकूट और हेमाडपंती वास्तुकला के मिश्रण को दर्शाता है। मंदिर की विस्मयकारी संरचना जटिल नक्काशी, अलंकृत मूर्तियाँ और सावधानीपूर्वक डिजाइन किए गए तत्वों को प्रदर्शित करती है। विशाल शिखर शिखर मंदिर के मुखौटे पर हावी है, जो अपने जटिल विवरण और वास्तुशिल्प समरूपता के साथ आकाश की ओर पहुँचता है। मंदिर परिसर में एक मंडप, हॉल, अर्धमंडप, वेस्टिब्यूल और गर्भगृह गर्भगृह शामिल है, जहाँ पीठासीन देवता प्रतिष्ठित है। डॉट मंदिर का आंतरिक भाग देवी देवताओं, दिव्य प्राणियों और विभिन्न दिव्य अभिव्यक्तियों सहित हिंदू पौराणिक कथाओं के दृश्यों को चित्रित करने वाली जटिल नक्काशी से सुसज्जित है। दीवारें उस युग के कारीगरों की कलात्मक कौशल की गवाही देती हैं, जो प्रकाश और छाया की आश्चर्यजनक परस्पर क्रिया को प्रदर्शित करती है। उत्कृष्ट विवरण से सुसज्जित पत्थर के खंभे संरचनात्मक सहायता प्रदान करते हैं और मंदिर की समग्र भव्यता को बढ़ाते हैं। कोपेश्वर महादेव मंदिर भारत के इतिहास की समृद्ध टेपेस्ट्री का प्रतीक है, जहाँ विविध सांस्कृतिक प्रभावों ने असाधारण वास्तुशिल्प चमत्कारों का निर्माण किया। इसकी स्थापत्य शैली चालुक्य और राष्ट्रकूट राजवंशों के गहरे प्रभाव को प्रतिध्वनित करती है, जो उनके अद्वितीय कलात्मक और स्थापत्य योगदान को प्रदर्शित करती है। महाराष्ट्र में कोपेश्वर महादेव मंदिर प्राचीन भारतीय वैदिक वास्तुकला का एक आश्चर्य।